वर्षो 1909 में सुहासिनी गाउली का जन्म ततकालीन ब्रिटिश भारत और आज के बांगलादेश के खुलना में हुआ वो भारती स्वतंतरता संग्राम की सेनानी थी आजादी के लड़ाई में उन्होंने चटगाउं शस्त्रागार कांड के करांतिकार्यों की मदद करने में महत्तुपूर्ण भूमिका निभाई स्वतंतरता संग्राम की लड़ाई में उन्हें आठ साल के लिए हिजली के जेल में बंदी बनाया गया वर्ष 1942 के अंदुलन में उन्होंने फिर से स्वतंतरता संग्राम में भाग लिया और फिर से जेल गई भारत वर्ष के आजादी उनके जिवन का सबसे बड़ा सपना था जिसको पूरा करने में उन्होंने अपना पूरा जिवन समर्पित किया और अंत में उन्होंने भारत को आजाद होते हुए भी देखा